वेलकम दोस्तों मैं हूँ अर्टकुर जीत अंदर आज के वीडियो में डीवी के केस को लेके भूती महत्तिकन जानकारी बताने वाला हूँ कि अगर आपका डीवी का केस चल रहा है तो उसको केवल 2 मंद या दो मेने के अंदर आप खतम करवा सकते हैं तो किस तरीके से करवा सकते हैं क्या आपको करना होगा क्या कानूर में प्रावधानी किया गया है पूरी जानकारी आपको इस वीडियो के अंदर मिलने वाली है तो डीवी केस से रिलेटेड बहुती इंपोर्टेंट वीडियो है करिंशे भी स्कीट नहीं करना है पूरा सी का मकसद यह होता है जिनका भी केस कोट के अंदर चल रहा है वो चाहते हैं कि उनका केस जल्दी खतम होना चीए उनको बार-बार कोट के चक्कल ना लगाने पड़े उनका पैसा है जो अधिक बरबाद ना हो तो इसके लिए उनको क्या करना होगा इस वीडियो में बात कर रहे हैं डियू के केस को लेके तो डियू का केस जल्दी खतम कैसे होगा इसके लिए दोको दोस्तों ये प्रावधान किया गया है कि DV Act के section 12A के subclose 4 में clearly mention किया गया है कि अगर किसी court के पास में DV की कोई application आती है तो उसको within 3 day तीन दिन के अंदर accept करना चाहिए और रही बात इसकी परक्रिया की कि ये पूरा case कितने दिन में खतम होना चाहिए तो इसको लेके भी ये प्रावधान किया गया है DV Act के section 12A के subclose 5 में कि इसकी परक्रिया 60 day यानि कि दो मेहने के अंदर खतम होनी चाहिए यानि कि possible हो तो इतने time period में DV का case है जो खतम हो जाना चाहिए जो स्क्रीन के उपर सो भी हो रहा है आप देख लीजे कानून के अंदर भी ये प्रावधान किया गया है पर यहां पर बात यह आती है कि फिर भी अधिक समय केस से लग जाता है तो दोस्तो इसके लिए आपको ये करना होगा कि अगर आपका केस से जल्दी सोट आउट होगा जल्दी खतम होगा जल्दी आपको प्रेनाम मिलेगा ज्यादा आपको कोट के चक्कर नहीं लगाने पड़ेंगे तो इस तरीके से आप अपने केस को जल्दी खतम करवा सकते हैं तो ये कानून में प्रावधान किया गया है खुद डिवी के अंदर ही प्रावधान किया गया है तो ये जानकरे आपके समझ में आ गई होगी तो वीडियो को लाइक करके ज्यादस ज्यादस शेयर कर दीजी जो और लोगों को भी जानकरे का पता चल सके तो फिर आगे में लेंगे आपसे ने वीडियो ने टूपी के साथ में आप बहुत बहुत धन्यवाद